Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे daily current affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 28 July 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत का पहला रजत पदक किसने जीता? इसका करेक्ट आंसर था नीरज चोपड़ा। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि sing dance and pray the inspirational story of Srila Prabhupada नामक पुस्तक किसने लिखी है? इसका करेक्ट आंसर था हिंडोल सेन गुप्ता। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। किस राष्ट्रीय उद्यान को दूसरा वार्षिक आईयूसीएन डब्ल्यूसीपी अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार 2022 प्राप्त हुआ है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, औरंग राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर रिजर्व। डिटेल्स देख लो तो औरंग नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व असम को दूसरा वार्षिक IUCN WCP international ranger award 2022 मिला। यह पुरस्कार international union for conservation of nature IUCN और world commission on protected area WCPA द्वारा दिया गया है। औरंग नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व को जंगली स्थानों और वन्य जीवों की रक्षा करने और स्थानीय समुदाय का समर्थन करने के प्रयासों के लिए सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार किगाली रवांडा में आईयूसीएन अफ्रीकी संरक्षित क्षेत्रीय कांग्रेस में प्रस्तुत किया गया। इस साल सात व्यक्तिगत रेंजरों और तीन रेंजर टीमों को सम्मानित किया गया है। बात करें यहाँ पर असम की, तो इसके फोक डांस में आता है Bihu, UNESCO world heritage sites में आता है Kaziranga national park, national parks में आता है Kaziranga national park, Manas national park, Orang national park, Dibru Saikhowa national park और नामेरी नेशनल पार्क। असम की कैपिटल है दिसपुर, गवर्नर है जगदीश मुखी, सीएम है हिमंत बिस्वा शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य के पाला आर्द्र भूमि को रामसर स्थल के रूप में मान्यता मिली है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है Mizoram, that is option number D. Details देख लो तो भारत ने रामसर कन्वेंशन के तहत पांच नए रामसर स्थलों को नामित किया गया है। भारत में नए रामसर स्थलों में तमिलनाडु में तीन आर्द्र भूमि, मिजोरम में एक और मध्य प्रदेश में एक शामिल है। भारत में रामसर साइटों की कुल संख्या अब 54 है। क्विकली डिस्कस कर लेते हैं उन पांच रामसर साइट्स को। सबसे पहले करिकिली पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु के कांचीपुरम जिले में स्थित है।
Pallikaranai marsh reserve forest Chennai Tamil Nadu में स्थित एक मीठे पानी का दलदल है। यह शहर का एकमात्र जीवित आर्द्रभूमि पारिस्थितिकी तंत्र है और दक्षिण भारत के कुछ और अंतिम शेष प्राकृतिक आर्द्रभूमि में से एक है। पिचवरव मैनग्रोव तमिलनाडु के कुडालोर ज़िले में स्थित है। मैनग्रोव भारत के सबसे बड़े मैनग्रोव वनों में से एक है, जो 1100 हेक्टेयर में फैला हुआ है। पाला आर्द्रभूमि, यह मिजोरम की सबसे बड़ी प्राकृतिक आर्द्रभूमि है। यह जानवरों और पक्षियों की एक श्रृंखला सहित पशु प्रजातियों की समृद्ध विविधता का घर है। लास्ट है साख्य सागर, मध्य प्रदेश के शिवपुर ज़िले की साख्य सागर झील। इसे भोपाल के भोज ताल यानी बड़ा तालाब को यह दर्जा मिल चुका है। बात करें मिजोरम की तो इसमें आता है Murlen national park, Dampa tiger reserve और तावी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। मिजोरम की कैपिटल है ऐज़वाल, सीएम है जोरमथंगा, गवर्नर है कंबपति हरि बाबू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आईसीसी ने किस देश को सदस्यता का दर्जा प्रदान किया? करेक्ट आंसर है उपरोक्त सभी, यानी कंबोडिया, उज्बेकिस्तान और कोटे डिआइवर। डिटेल्स देख लो। तो बर्मिंघम में चल रहे आईसीसी वार्षिक सम्मेलन के दौरान आईसीसी ने तीन देशों को सदस्यता का दर्जा दिया, एशिया से कंबोडिया और उज्बेकिस्तान और अफ्रीका के कोटे डी आइवर सभी को एसोसिएट सदस्यता का दर्जा दिया गया, जिससे आईसीसी के कुल सदस्यों को 108 देशों में ले जाया गया, जिसमें 96 एसोसिएट्स शामिल हैं। एशियाई देशों की कुल संख्या 25, जबकि अफ्रीकी देशों की कुल संख्या 21 हो गई है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो इंग्लैंड के बल्लेबाज जॉनी बेयरस्टो को जून के लिए ICC player of the month का पुरस्कार दिया गया। दक्षिण अफ्रीका की मारिजाने कैप महिला player of the month June 2022 हासिल किया। बात करें कंबोडिया की तो इसकी कैपिटल है Phnom Penh, currency Cambodian riel. Uzbekistan की बात करें तो इसकी कैपिटल है ताशकेंट, करेंसी उज्बेकिस्तानी सोम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पर्यटन और बुनियादी ढांचे के विकास के लिए अंडमान और निकोबार प्रशासन को कौन सा द्वीप सौंपा गया है? करेक्ट आंसर है option number B, Netaji Subhash Chandra Bose द्वीप। डिटेल्स देख लो। तो अंडमान और निकोबार कमांड ने ऐतिहासिक नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप को अंडमान और निकोबार प्रशासन को सौंप दिया ताकि द्वीप के पर्यटन और बुनियादी ढांचे का विकास किया जाए। अंडमान और निकोबार कमांड के commander in chief lieutenant general Ajay Singh ने प्रतीकात्मक रूप से द्वीप के प्रशासनिक नियंत्रण को दक्षिण अंडमान के उपायुक्त सुनील अंचिपाका को सौंप दिया। नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप, जिसे पहले रॉस द्वीप के नाम से जाना जाता था, 1967 से आईएनएस जारवा के नियंत्रण में था। 1942 में जब तक जापानियों ने इस पर कब्जा नहीं किया, तब तक नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप द्वीपों में ब्रिटिश शासन का प्रशासनिक मुख्यालय भी था।
25 July 2022 से इस द्वीप में प्रवेश के लिए कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। बात करें यहाँ पर अंडमान निकोबार आइलैंड्स की, तो इसकी कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर, इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर है admiral D K Joshi. Next question देखो, doctor APJ Abdul Kalam pride of India award 2022 के लिए किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर है option number D Ranjit Singh Disale. Details देख लो। तो रंजीत सिंह डिसाले जो 2020 में ग्लोबल टीचर अवार्ड के प्राप्तकर्ता थे, को doctor APJ Abdul Kalam pride of India award 2022 के लिए चुना गया है। उन्हें 27 July 2022 को तमिलनाडु के रामेश्वरम में प्रतिष्ठित पुरस्कार दिया गया। श्री डिसाले ने हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका में उच्च अध्ययन करने के लिए सोलापुर जिले से एक जिला परिषद शिक्षक के रूप में इस्तीफा दे दिया। उन्होंने लड़कियों के बीच शिक्षा को बढ़ावा देने के अपने प्रयासों के साथ साथ भारत में क्यूआर कोडेड पाठ्य पुस्तक क्रांति को ट्रिगर करने के लिए एक मिलियन अमेरिकी डॉलर का वैश्विक शिक्षक पुरस्कार जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस सरकारी निकाय ने दीनदयाल स्पर्श योजना नामक छात्रवृत्ति योजना शुरू की है? करेक्ट आंसर है डाक विभाग यानी डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट्स। डिटेल्स देख लो। तो डाक विभाग ने छठी से नौवीं कक्षा तक के बच्चों को पुरस्कार देने के लिए दीनदयाल स्पर्श योजना नामक एक डाक टिकट छात्रवृत्ति योजना शुरू की है। छह हजार रुपए की वार्षिक छात्रवृत्ति के लिए डाक टिकट संग्रह के शौक को पोषित करने वाले छात्र छात्राओं का चयन डाक विभाग द्वारा क्विज के माध्यम से किया जाएगा। इस योजना का उद्देश्य स्टैम्प संग्रह से संबंधित बच्चों में रुचि पैदा करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस राज्य सरकार ने जिला जलवायु परिवर्तन मिशन की स्थापना की? करेक्ट आंसर है option number B Tamil Nadu. Details देख लो। तो तमिलनाडु सरकार ने हाल ही में राज्य के 38 जिलों में जिला जलवायु परिवर्तन मिशन डी डबल सी एम को जिला कलेक्टरों द्वारा मिशन निदेशक के रूप में प्रशासित किया जाएगा, जबकि जिला वन अधिकारी डीएफओ जलवायु अधिकारी के रूप में कार्य करेंगे। 2021-22 के बजट में भी तमिलनाडु जलवायु परिवर्तन मिशन के लिए कुल 500 करोड़ रुपए के परिव्यय की घोषणा की गई थी। बात करें यहाँ पर तमिलनाडु की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है monuments at Mahabalipuram, Chola temples, Nilgiri mountain, railway line. National park में आता है Indira Gandhi national park, Mudumalai national park, Gulf marine national park. Tamil Nadu की कैपिटल है चेन्नई, गवर्नर है आर एन रवि, सीएम है एम के स्टालिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाल ही में प्रवासी मोनार्क बटरफ्लाई को IUCN रेड लिस्ट में डैश के रूप में वर्गीकृत किया गया है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, लुप्त प्राय। डिटेल्स देख लो। तो हाल ही में प्रवासी मोनार्क तितलियों को अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ आईयूसीएन द्वारा जारी रेड लिस्ट में लुप्त प्राय घोषित किया गया है। मोनार्क तितली डेनॉस प्लेक्सिपस तितली की एक उप प्रजाति है, जो पूरे अमेरिका प्रवास के दौरान लगभग 4000 किलोमीटर की यात्रा करती है। यह सबसे अधिक पहचाने जाने वाली तितली प्रजाति है। प्रजातियों की एक छोटी आबादी ऑस्ट्रेलिया, हवाई और भारत जैसे देशों में भी पाई जाती है। पिछले दशक में महाद्वीप में उनकी आबादी में 23 से 72 परसेंट की गिरावट आई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने फेस ऑथेंटिकेशन फीचर के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? करेक्ट आंसर है option number A, Aadhaar face RD. Details देख लो। तो भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने आधार कार्ड धारकों को चेहरे का उपयोग करके अपनी विशिष्ट 12 अंकीय पहचान संख्या को प्रमाणित करने में सक्षम बनाने के लिए Aadhaar face RD app launch किया है। यूआईडीएआई ने आधार प्रमाणीकरण उपयोगकर्ता एजेंसियों एयूएस को प्रमाणीकरण उद्देश्य के लिए आधार कार्ड धारकों के चेहरे को कैप्चर करने में सक्षम बनाया है। यह ऐप फेस ऑथेंटिकेशन टेक्नोलॉजी का उपयोग करके प्रमाणीकरण के लिए व्यक्ति के चेहरे को कैप्चर करता है। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने ब्रह्मांड में अब तक की सबसे पुरानी गैलेक्सी डैश ही खोज की है। करेक्ट आंसर है option number D, glass G thirteen. Details देख लो। तो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने ब्रह्मांड में अब तक की देखी गई सबसे पुरानी आकाशगंगा की खोज की है। वैज्ञानिकों के अनुसार ग्लास जी थर्टीन नामक आकाशगंगा बिग बैंग के केवल 300 मिलियन वर्ष बाद की है। पिछले रिकॉर्ड सबसे पुरानी आकाशगंगा को जी एन जी इलेवन कहा जाता है। वैज्ञानिकों ने ग्लास जी इलेवन की भी खोज की, जो ग्लास जी थर्टीन जितनी पुरानी नहीं है। यहाँ पर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करें तो हाल ही में चीन ने तियांगोंग अंतरिक्ष स्टेशन के लिए अपना दूसरा मॉड्यूल वेंटियन सफलतापूर्वक लॉन्च किया। चीन के हेनान से लॉन्ग मार्च 5B रॉकेट पर वेंटियन को लॉन्च किया गया। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। Second annual IUCN WCP international ranger award 2022 प्राप्त हुआ है Orang national park and tiger reserve Assam को। मिजोरम के पाला वेटलैंड को रामसर साइट के रूप में मान्यता मिली है। आईसीसी ने कंबोडिया, उज्बेकिस्तान और कोटे डी आइवर को मेंबरशिप स्टेटस प्रदान किया। अंडमान एंड निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन को Netaji Subhash Chandra Bose island hand over किया गया। Doctor APJ Abdul Kalam pride of India award 2022 के लिए रंजीत सिंह डिसाले को चुना गया। दीनदयाल स्पर्श योजना डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट्स ने लॉन्च की।
डिस्ट्रिक्ट क्लाइमेट चेंज मिशन की स्थापना की है तमिलनाडु ने। माइग्रेटरी मोनार्क बटरफ्लाई को एंडेंजर्ड घोषित किया गया। यूआईडीएआई ने फेस ऑथेंटिकेशन फीचर ऐप के साथ आधार फेस आरएनडी लॉन्च किया और जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने अब तक की ओल्डेस्ट गैलेक्सी ग्लास जी थर्टीन की खोज की है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, विश्व बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में किस भारतीय को नियुक्त किया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, भारत में कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.